Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर आप जियोपॉलिटिकल न्यूज़ फॉलो करते हैं तो एक चीज़ तो डेफिनेटली मालूम होगा कि यूएस से बड़ा हिपोक्रेट देश और कोई नहीं हो सकता है। एक बार तो हम अपने दुश्मन देश पे यकीन कर ले, लेकिन अगर कोई कहे हमें कि यूएस पे यकीन करो तो शायद ये गलती हमें कभी नहीं करना चाहिए। रिसेंटली Washington Post में एक खबर छापी गई जहां पे ये बताया गया कि पिछले साल Gurpatwant Singh Pannu के असैसिनेशन के पीछे इंडियन intelligence agency RAW का हाथ था और इसके बारे में हमारे पीएम मोदी को भी मालूम था। अब जैसे ही ये न्यूज पब्लिक डोमेन में आता है, हमारे फॉरेन अफेयर्स की तरफ से एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग शब्दों में Washington Post की रिपोर्ट की निंदा की जाती है। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अब जैसा कि हम सभी को पता है कि यूएस के अलग-अलग यूनिवर्सिटीज में इसराइल और यूएस के खिलाफ बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट हो रहे हैं, जहां पे स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से इसराइल गजा में अटैक कर रहा है वो अनएक्सेप्टेबल है। इसी को लेके जो कॉलेज स्टूडेंट्स है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ये वही यूएसए है जो बढ़ चढ़कर ये कहता है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन को कहीं पे भी नहीं दबाना चाहिए, और वो अपने आप को बढ़ चढ़कर डेमोक्रेटिक कंट्री का एक लीडर की तरह अपने आप को साबित करता है। लेकिन जब उनके खुद के देश में प्रोटेस्ट होते हैं तो उस प्रोटेस्ट को इस तरीके से दिखाया जाता है जैसे कि ये लोग कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से बिलोंग करते हैं और इनको कोई हक नहीं है प्रोटेस्ट करने का। इससे बड़ा एग्जाम्पल शायद हिपोक्रेसी का और कुछ नहीं हो सकता है। और उसके बाद जब भी यूएस के कोई बड़े बिजनेसमैन भारत आते हैं तो हम इंडियंस को ऐसा लगता है कि पता नहीं कौन ही हमारे देश में आ गया, और उसे हम बढ़ चढ़कर या कह ले उसे हम ओवर रिस्पेक्ट देते हैं। अगर कल को बिल गेट्स इंडिया आते हैं या इलॉन मस्क इंडिया आते हैं तो वो इंडिया इसलिए नहीं आ रहे क्योंकि वो हमारे लिए कुछ करना चाहते हैं, वो इंडिया इसलिए आ रहे हैं क्योंकि, क्योंकि उनको अपने बिजनेस को यहाँ पे सेटअप करना है। सो ये टू वे ट्रांजैक्शन है, कोई वन वे ट्रांजैक्शन नहीं है। हमें इतना ओवर इमोशनल होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। Gurpatwant Singh Pannu का केस एक बहुत ही क्लासिकल एग्जाम्पल है जहां पे ये अपने पॉलिटिकल एजेंडा को साधने के लिए एक बहुत ही अच्छे तरीके से रिलीजियस एंगल का सहारा लेता है और अपने आप को ये क्लेम करता है कि ऑलमोस्ट ये सिख रिलीजन का एक लीडर है और ये सिखों के बारे में सोचता है, उनकी भलाई के बारे में सोचता है। आप इस चीज को सोच के देखिए कि कोई भी सिख जो भारत में किसी भी हिस्से में रह रहे हैं वो ये क्यों चाहेंगे कि एक सेपरेट नेशन बने। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई एक सिख फैमिली या कोई एक सिख बिजनेसमैन अगर उड़ीसा में रहते हैं तो वो क्यों अपने बिजनेस को वहां पे सेटअप करके किसी और लोकेशन में जाएंगे। तो ये सब सिर्फ और सिर्फ एक प्रोपेगेंडा होता है जहां पे कहने की जरूरत नहीं है कि वो सारे देश इनको सपोर्ट करते हैं, फंड करते हैं, जिनका रिलेशन भारत के साथ अच्छा नहीं होता है। और उसके बाद अगर आप Gurpatwant Singh Pannu के स्टेटमेंट्स को अगर आप देखेंगे तो इनका स्टेटमेंट्स कहीं से भी एक एक्टिविस्ट वाले स्टेटमेंट नहीं लगता है, बल्कि एक टेररिस्ट का लैंग्वेज बोलते हैं। Washington Post के हिसाब से हमारे उस वक्त के RAW के चीफ Samant Goel सर ने ये अप्रूवल दिया था कि Gurpatwant Singh Pannu को असैसिनेट कर देना चाहिए, जिसके लिए उन्होंने एक एजेंट Vikram Yadav को चुनते हैं या यूं कह ले कि उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है। अब जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि Gurpatwant Singh Pannu के पास दो देशों का सिटीजनशिप है, एक तो कनाडा का है और दूसरा यूएस का है। और उसके बाद अगर आप थोड़ा सा khalistan movement को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि इनको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सपोर्ट मिलता है आईएसआई के द्वारा। और कहीं ना कहीं khalistan movement या किसी भी तरीके से सिख सेपरेटिज्म में जो लोग पार्टिसिपेट करते हैं वो सभी लोग कहीं ना कहीं फॉरेन कंट्रीज में बैठे हुए हैं। कहने का मतलब है कि उनको ग्राउंड रियलिटी से कोई मतलब नहीं है, वो आईएसआई के पैसों पे पलते हैं और भारत को तोड़ने की बात करते हैं और अपने मूवमेंट में बहुत ही अच्छे तरीके से रिलीजन का इस्तेमाल करते हैं। और इसी Washington Post में आगे लिखा जाता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक प्रोजेक्ट कह ले या एक ऑपरेशन को अंजाम दे रहा है या देने की बातें कर रहा है, जहां पे यूएस में उन सब लोगों को टारगेट किया जाएगा या असैसिनेट किया जाएगा जिनके मूवमेंट या जिनके स्टेप्स एंटी इंडिया होते हैं। और जहां तक बात रही Gurpatwant Singh Pannu के बारे में, तो इनके बारे में यह बताया जाता है कि यूएस के जो इंटेलिजेंस एजेंसी थे इन लोगों ने Pannu के असैसिनेशन को होने से रोका था। अब एग्जैक्टली ये अब तक पब्लिक डोमेन में नहीं है कि यूएस इंटेलिजेंस ने किस तरीके से रोका था, ना ही तो Gurpatwant Singh Pannu कभी मीडिया में आके या किसी भी तरीके से इसके बारे में वो अधिक बोलते हैं। इसी Washington Post में आगे बताया जाता है कि इन्होंने किसी रिटायर्ड हाई रैंकिंग RAW के ऑफिशियल से वो मिले हैं जिन्होंने इनको ये बताया है कि इस ऑपरेशन के बारे में या पॉसिबली इस तरीके का ऑपरेशन के बारे में पीएम मोदी ने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अप्रूवल दिया है और इनको इन सब ऑपरेशंस के बारे में मालूम है। और जब इसके बारे में व्हाइट हाउस के प्रेस सेक्रेटरी जीन पायरी से जब बात की गई तो उन्होंने ये बात तो माना कि भारत और यूएस अपने रिश्ते को सुधारना चाहता है और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे वो काम करना चाहता है। एक बात मैं बहुत ही साफ कर दूं कि बीते कुछ सालों में डेफिनेटली यूएसए काफी क्लोज आया है भारत के, लेकिन वो क्लोज तब आया है जब यूएस और चाइना के रिलेशंस बेहद खराब हुए हैं और पाकिस्तान एज एन कंट्री वो पहले से और भी उनका बुरा हाल हुआ है इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी। तो यूएस का भारत के करीब आना ये अच्छी बात भी है, लेकिन हमें इस चीज को लेकर बहुत खुश नहीं होना चाहिए। और अगर बात किया जाए स्पेसिफिकली Gurpatwant Singh Pannu के असैसिनेशन के बारे में, तो ना ही तो इसके बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत कुछ खुल के बताया है, ना ही तो गवर्नमेंट ऑफ यूएस ने बताया है। लेकिन जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ यूएस का बिहेवियर है इस चीज को लेके, ये कहीं ना कहीं ये हमें दोबारा याद दिलाता है कि किसी भी कीमत पे अगर हमें यूएस के साथ अपने रिलेशंस को अच्छे रखने हैं तो इन सारे बातों को हमें दिमाग में रखना है ताकि हमें याद रहे कि यूएस से जब हम रिश्ते को बनाएंगे तो हमें कितना डिस्टेंस मेंटेन करना है। अगर हम अधिक क्लोज आ जाते हैं यूएस का तो हमारा जो इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है वो डेफिनेटली उसे हार्म पहुंचेगा। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो एक चीज तो हमें डेफिनेटली समझ में आता है कि इंडिया यूएस का नेचुरल एलाय नहीं है और किसी भी तरीके से यूएस प्रेशराइज करने का मौका नहीं छोड़ेगा। वहीं इजराइल सीरिया डेमास्कस में जाके एक काउंसलेट पे अटैक करता है जहां पे लगभग 14 से 15 लोग मारे जाते हैं और उसके बारे में कहीं कोई खोज खबर नहीं होता है और उस चीज को इस तरीके से जस्टिफाई किया जाता है कि इसराइल के पास सेल्फ डिफेंस का हक है। तो अगली बार जब हम अधिक इमोशनल हों और यूएस के बारे में कुछ ज़्यादा ही अच्छी बात सोचें तो हमें इन सब एग्जाम्पल्स को दिमाग में लाना चाहिए ताकि हम एक बैलेंस्ड अप्रोच को मेंटेन कर सकें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.